तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 10 जनवरी 2020 शुक्रवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज 12 में से 5 राशि वालों को आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं, वहीं अन्य 7 राशि वालों को आज सामान्य लाभ के योग हैं। तो आज पौष मास शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है, शुक्रवार का दिन है। आज का दिन माने 10 घंटा 26 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल सात बज के पंद्रह मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम पाँच बज के इकतालीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत आद्रा नक्षत्र से होगी और आज ऐन्द्र एवं वैधृति नाम के दो शुभ योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण मिथुन राशि में होगा और आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के सात मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के उनपचास मिनट तक रहेगा। तो इस श्रेष्ठ मुहूर्त के दौरान आप किसी भी प्रकार की खरीदारी कर सकते हैं, जैसे वस्त्र, आभूषण, वाहन, मकान, प्रॉपर्टी आदि की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल नौ बज के बीस मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के एक बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में आपको कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करना चाहिए। और आज राहु काल रहेगा दिन के ग्यारह बज के दस मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान किसी भी प्रकार का लेन देन का काम आपको नहीं करना चाहिए और किसी को भी कोई वस्तु, धन आदि उधार में इस समय आपको नहीं देना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में। तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें और पश्चिम दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज शुक्रवार का दिन है जो धन की देवी माता लक्ष्मी जी को समर्पित है। तो आज के दिन जो भी व्यक्ति माता लक्ष्मी जी की विशेष पूजा आराधना करता है या विशेष उपाय करता है तो उसे अपने जीवन में आर्थिक संकटों का सामना नहीं करना पड़ता है। तो लक्ष्मी जी की कृपा हर व्यक्ति पाना चाहता है। लक्ष्मी यानी सुख, समृद्धि और धन ऐश्वर्य कहा गया है, लेकिन हर व्यक्ति को यह प्राप्त नहीं होती है। कुछ व्यक्ति को यह बहुत ही कम परिश्रम में मिल जाती है और कुछ को अधिक परिश्रम करने के बाद भी प्राप्ति नहीं होती है। जिन्हें धन नहीं मिलता है वे लोग माता लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए बहुत कुछ उपाय करके प्रयत्न करते हैं, क्योंकि बिना लक्ष्मी जी की कृपा और धन के अभाव में कोई सुख सुविधा प्राप्त नहीं होता है। भौतिक सुख सुविधा का उपयोग करने के लिए धन की आवश्यकता बहुत ही होती है।
तो देवी लक्ष्मी जिसके ऊपर भी प्रसन्न होती है उसे सभी प्रकार के सुख साधन धन सहज में ही मिल जाते हैं। इसके अलावा जिस पर माता लक्ष्मी जी की कृपा नहीं होती है उसका जीवन संघर्षमय, अभावग्रस्त व धन की कमी में व्यतीत होता है, आय से अधिक खर्च होता है और अनावश्यक खर्च भी हो जाता है, जिससे वह व्यक्ति धन संचय यानी धन इकट्ठा नहीं कर पाता है। तो धन की स्थिरता के लिए माता लक्ष्मी जी का प्रसन्न होना अति आवश्यक होता है। और धर्मशास्त्रों में माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के कुछ सरल से उपाय बताए हैं। इनको पूर्ण विश्वास व श्रद्धा के साथ यदि किया जाए तो माता लक्ष्मी जी की कृपा अवश्य ही प्राप्त होती है। तो वे उपाय इस प्रकार से है। माता लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए सबसे उत्तम दिन होता है शुक्रवार के दिन होता है। तो इस दिन प्रातःकाल उठते ही माता लक्ष्मी जी को आपको नमन करना चाहिए और पुनः उसके बाद स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करके गुलाबी वस्त्र आपको धारण करना चाहिए। इसके बाद श्री यंत्र व माता लक्ष्मी जी के चित्र के सामने शुद्ध घी का दीपक जला जलाना चाहिए। यथाशक्ति पूजन करने के पश्चात श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए और एक कमल का पुष्प माता लक्ष्मी जी को अर्पण करना चाहिए। इससे देवी लक्ष्मी जी की विशेष कृपा हमको मिलती है, धन का स्थायित्व हमारे पास बना रहता है। और इसके अलावा माता लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए घर से जरूरी कार्य से निकलने से पहले थोड़ा सा मीठा और दही आदि खाकर आपको निकलना चाहिए, तो इससे आपको कार्यों में विशेष सफलता मिलती है। इसके अलावा शुक्रवार के दिन काली चींटियों को चीनी डालना चाहिए। ऐसा करने से आपके कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती है और आपके काम निर्विघ्न संपन्न हो जाते हैं। और घर में स्थायी सुख समृद्धि पाने के लिए पीपल के वृक्ष की छाया में खड़े होकर के एक लोहे के बर्तन में जल, चीनी, घी तथा दूध मिला करके पीपल के वृक्ष की जड़ में डालने से घर में लंबे समय तक सुख समृद्धि स्थायी रूप से बनी रहती है और माता लक्ष्मी जी का भी स्थायी वास रहता है। इसके अलावा यदि आपके घर में बार-बार धन हानि हो रही हो, आर्थिक संकटों का आपको सामना करना पड़ रहा हो, तो ऐसे में घर के मुख्य द्वार पर गुलाल छिटक करके वहां शुद्ध घी का दो मुखी दीपक आपको जलाना चाहिए। दीपक जलाते समय मन में ऐसी प्रार्थना करना चाहिए कि हमारी यह धन हानि की समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाए और कभी ऐसी समस्याएं हमारे घर में नहीं आए और भविष्य में ऐसा हमको देखने को नहीं मिले। इसके बाद वह दीपक को आपको बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। इससे भी आपको आर्थिक संकटों का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा माता लक्ष्मी जी अपनी स्वयं की पूजा आराधना से उतना प्रसन्न नहीं होती है जितना वे भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना से हो जाती है। तो प्रति शुक्रवार के दिन आप एक दक्षिणावर्ती शंख में जल या गंगा जल लेकर के भगवान विष्णु जी का अभिषेक करें और भगवान विष्णु जी का नाम यथाशक्ति उच्चारण करते रहें, तो इससे आपके सुख सौभाग्य में वृद्धि होगी, धन का स्थायित्व होगा और माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी।
इसके अलावा शुक्रवार के दिन एक पीले कपड़े में पांच पीली कौड़ी रख लेवे, थोड़ी सी केसर उसमें डाल लेवे और एक चांदी का सिक्का उसमें बांध करके उसे अपनी तिजोरी या धन रखने के स्थान पर आपको रखना चाहिए। इससे भी धन समृद्धि आपकी बढ़ती रहती है। अगला उपाय इस प्रकार से है कि शुक्रवार के दिन शाम के समय अपने घर के ईशान कोण में पूर्व दिशा में एक शुद्ध घी का दीपक जलावें। उस दीपक में आप रुई के स्थान पर नाड़े का प्रयोग करें या लाल धागा ले लेवें और उसमें थोड़ी सी केसर आप डाल देवें और माता लक्ष्मी जी के यथाशक्ति नामों का उच्चारण करते रहें तो यह उपाय आपको शीघ्र ही शुभ फल प्रदान करेगा। इससे माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपको मिलती रहेगी। और शुक्रवार के दिन आप विशेष उपाय इस प्रकार से कर सकते हैं कि इस दिन गरीबों को सफ़ेद वस्तुओं का दान आपको करना चाहिए, सफ़ेद वस्त्र आदि आपको दान करना चाहिए और गाय को भी भोजन इस दिन आपको करवाना चाहिए। तो इससे माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि आपको मिलती रहेगी। तो यह थे माता लक्ष्मी जी की कृपा को पाने के सरल से उपाय। इन उपायों में से आप कोई भी उपाय अपना सकते हैं जिससे माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि आपके ऊपर सदैव ही बनी रहेगी और धन का स्थायित्व भी आपके घर में रहेगा। तो आज जो है शुभ नक्षत्र व शुभ योगों का सीधा असर बारह में से पांच राशियों पर रहेगा। तो इन पांच राशियों में आज है मेष, मिथुन, सिंह, कन्या और धनु राशि वाले लोग। वहीं अन्य सात राशि वालों को आज सामान्य लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। तो आज आपकी राशि के अनुसार माता लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के कुछ सरल से उपाय आपको हम बताएंगे, जिससे आपको सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होगी और आर्थिक लाभ के योग आपके लिए प्रबल बनेंगे। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि संभावना यह है कि आपको अपने ससुराल पक्ष से मुलाकात करने का अवसर मिलेगा या कोई विशेष सहयोग मिल पाएगा और अच्छी खबर भी आज आपको मिल पाएगी। इसके अलावा अपने जीवन साथी को सुखद बनाने के लिए जीवन साथी के साथ किसी यात्रा पर जाने का प्लान आपको करना चाहिए, जिससे जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा और समर्पण का भाव रहेगा। घर में इससे अच्छा वातावरण भी आपको देखने को मिलेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। मुमकिन है कि अत्यधिक धन कमाने की लालसा आपके ऊपर ज़्यादा हावी होगी, जिससे आपको अपने परिवार से दूर भी जाना पड़ सकता है और जिसमें आप स्वयं को सर्वश्रेष्ठ साबित करने के लिए किसी कलह में भी पड़ सकते हैं, इसलिए सावधान आपको रहने की आवश्यकता रहेगी। और आज विशेष करके वाहन चलाते हुए आपको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि अचानक वाहन आदि के खराब होने की संभावना हो सकती है, इसलिए आज सावधानी पूर्वक यात्रा आप करें तो आपके लिए ठीक रहेगा।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो समय रहते किसी भी प्रकार के विवाद को सुलझा लेना आपके लिए बेहतर होगा, अन्यथा इससे आपके रिश्तों में दूरी हो जाएगी। वहीं वैवाहिक जातकों को इस समय दाम्पत्य जीवन सामान्य परिणामों से आपको गुजरना पड़ेगा, सामान्य फलों की प्राप्ति होगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो यह समय आपके लिए कुछ कठिन हो सकता है। आपको अपने प्रयासों में कोई कमी नहीं लाना होगी, तभी आप अपने कार्यों में अच्छी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको जल जनित बीमारी अधिक हो सकती है, इसलिए बेहद ध्यानपूर्वक आज आपको कार्य करना चाहिए। शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सजग भी आपको रहना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में माता लक्ष्मी जी की मूर्ति अथवा श्रीयंत्र के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें, गंध पुष्प अक्षत से पूजन कर लेवें और एक लाल पुष्प अवश्य चढ़ावें। मिश्री आदि का भोग अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने कार्यस्थल पर आनंद ले पाएंगे। कार्यस्थल पर आपका प्रदर्शन वरिष्ठ अधिकारियों को आकर्षित करेगा। साथ ही आपके भाई बहन आराम से अपना जीवन व्यतीत कर पाएंगे। आप अपने काम के प्रति समर्पित रहेंगे। इस समय आप अथक परिश्रम करते हुए नजर आएंगे, जिससे कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन में आप परिवार के बीच आप खुद को असहज महसूस करेंगे, जिससे आपको कोई बड़ा फैसला लेने में मुश्किल महसूस होगी। आपको इस दौरान पारिवारिक जीवन में शांति की कमी भी महसूस होगी। आपकी संतान को समस्या होने की संभावना अधिक रहेगी, इसलिए संतान की ओर ध्यान देने की आवश्यकता आज आपके लिए ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके निजी जीवन में आज अनुकूल फलों की प्राप्ति होगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखद ही रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपको किसी सगे संबंधी के द्वारा व्यापार व्यवसाय में सहयोग प्राप्त हो सकेगा और आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा। हालांकि कुछ व्यर्थ की चिंताएं और वाद विवाद होने से आपको धन और समय की बर्बादी भी हो सकती है, इसलिए सतर्क रह करके आपको व्यापार व्यवसाय में काम करने की आवश्यकता रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज चिकित्सीय खर्चों में वृद्धि होने के आसार अधिक रहेंगे। खर्चों में हो रही वृद्धि से मानसिक तनाव आपको नहीं लेना चाहिए। खुद को शांत रखने की कोशिश आपको करना चाहिए, जिससे आपका मानसिक व शारीरिक रूप से स्वास्थ्य बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी के समक्ष शुद्ध घी का दीपक जलावें। लक्ष्मी जी का यथाशक्ति पूजन कर लेवें, श्रृंगार की वस्तुएं अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करके इत्र चढ़ावें और कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। तो मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। व्यक्तिगत मोर्चे पर आप अपने अंदर एक शांत आचरण विकसित कर पाएंगे और आपके आसपास के लोग आपको प्रोत्साहित भी करेंगे। जो आप चाहते हैं वह करने का यह एक शानदार अवसर भी हो सकता है। इस समय आपको लाभ प्राप्ति हो सकेगी। इस समय आप ज्ञान प्राप्त करने या किसी पवित्र कार्य को करने में रुचि ज़्यादा दिखाएंगे, उसमें अच्छी सफलता प्राप्त कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक स्थितियों के लिहाज से इस इस समय ग्रह गोचर का नकारात्मक प्रभाव आपको दिखाई देगा, क्योंकि आपको आर्थिक हानि होने की संभावना अधिक रहेगी। इस समय आपको बेहद संयम से आगे बढ़ने और विनम्र रहने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा आपके बनते हुए काम बिगड़ने से आपकी पूर्व की मेहनत पर पानी फिर सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने रिश्तों को और भी मजबूत बनाने के लिए अपने प्रिय व्यक्ति को कोई भेंट, उपहार आदि आदि आपको देना चाहिए। इसके साथ ही वैवाहिक जीवन की यदि हम बात करें तो शादीशुदा जातकों के लिए यह समय बेहद भाग्यशाली रहने वाला रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो शासकीय कार्यों में आपको अच्छी सफलता मिलने के योग रहेंगे और कर्ज चुकाने में आपको सफलता मिलने के योग हैं। आज लॉटरी और शेयर बाजार में पैसा लगाने वालों को इस समय अच्छी सफलता प्राप्त होने के योग हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको किसी प्रकार के मानसिक तनाव का शिकार होना पड़ सकता है, इसलिए तनाव मुक्त रहने का प्रयत्न करना आपके स्वास्थ्य के लिए आज काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें और लक्ष्मी नारायण भगवान का यथाशक्ति पूजन कर लेवें। ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें और कर्पूर से उनकी आरती उतारें और लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको अच्छे फलों की प्राप्ति होगी। पूर्व के अनुसार इस समय आपका आर्थिक पक्ष मजबूत बना रहेगा और आप अपना धन भी संचय कर पाने में सक्षम रहेंगे। आपको किसी भी कार्य को करने में अपने आत्मविश्वास में वृद्धि की अनुभूति होगी, जिससे आप खुद स्वयं भी अच्छा महसूस कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बुध ग्रह के आपकी राशि में होने से आपको इस समय अपने शत्रुओं से सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि ऐसी संभावना है कि इस समय आपका कोई विरोधी आपके किसी राज्य से इस दौरान पर्दा उठाकर आपकी छवि को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकता है। आपके खर्चों में वृद्धि हो सकती है।
आपको अपने खर्चों पर विशेष करके नियंत्रण रखने की आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय संभावना है कि इस समय आपको अपने जीवन साथी की मदद से कोई बड़ा लाभ मिल पाएगा, जिससे आपका प्रेमी या जीवन साथी के प्रति आप, आप प्रेम बढ़ पाएगा, विश्वास बढ़ पाएगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय किसी भी साझेदारी के व्यापार में आपको अपनी आंखें खुली रखने की आवश्यकता होगी, अन्यथा किसी के द्वारा आपको धोखा मिलने की संभावना भी ज़्यादा रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो इस समय अवधि के दौरान आपके स्वास्थ्य में गिरावट हो सकती है, आपको मौसम संबंधी कोई परेशानी हो सकती है, तो स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सजग आप रहेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें, लक्ष्मी नारायण भगवान को गंगा जल से स्नान करावें और पंचामृत से स्नान करवा करके शुद्ध जल से स्नान करावें, वस्त्र आदि चढ़ावें और ऋतुफल और अनार का भोग अर्पण करें और तुलसी पत्र चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। तो सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको मौद्रिक लाभ तो होगा, साथ ही आपकी इच्छाएं भी पूर्ण हो सकेगी। आप अपने लक्ष्य को हासिल करने में कामयाब होंगे। कार्य क्षेत्र में सहकर्मी आपके सहायक रहेंगे। धार्मिक चीजों के प्रति आपका झुकाव बढ़ सकता है और आप अपने मित्रों और कुछ रिश्तेदारों के साथ इस समय अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय परिवार के सदस्यों के बीच कुछ गलतफहमी पैदा हो सकती है। साथ ही आपके ससुराल वालों के साथ आपके संबंध में संबंधों में थोड़ी सी करवाहट होने के योग रहेंगे। ऐसे में ठंडे दिमाग से मामले को शांत करने की आपको कोशिश करना अच्छा रहेगा। साथ ही स्वयं को भी किसी भी प्रकार के विवाद से दूर बनाए रखें तो यह आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय परिवार के साथ आपका समय अच्छे से व्यतीत होगा। जीवन साथी का सहयोग समय के अनुसार आपको मिलता रहेगा, जिससे कार्य क्षेत्र में भी अच्छी उन्नति पा सकेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके काम करने की गति बढ़ जाएगी और आप काम के प्रति पूरी तरह से समर्पित रहेंगे। कार्य क्षेत्र में इस दौरान आपके काम की तारीफ भी की जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो मानसिक तनाव का आज आपको थोड़ा सा सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में सेहत का ध्यान रखें और तनाव से मुक्ति पाने का प्रयत्न करें। योग ध्यान का विशेष करके सहारा लें तो इससे शारीरिक और मानसिक रूप से दोनों प्रकार से आप स्वस्थ बने रहेंगे।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें और केसर मिले हुए दूध से लक्ष्मी नारायण भगवान को स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके वस्त्र आदि चढ़ा करके श्रृंगार करें और अनार का भोग अर्पण करें, पंचमेवा का भोग अर्पण करें, श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें, यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके वैवाहिक जीवन में प्रेम, समझ और संतुष्टि की प्रचुरता बढ़ेगी। परिणाम स्वरूप आप जीवन के सभी क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। व्यापार व्यवसाय में भारी लाभ होगा और आप अच्छे विचारों के साथ एक आशाजनक भविष्य की नींव रख पाएंगे। आप अपने प्रियजनों के साथ अपने समय का सदुपयोग कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके खर्चों में वृद्धि होने के योग हैं। अगर इस वक्त आपने अपने धन की बचत नहीं की तो भविष्य में यह आपके लिए आर्थिक तंगी का कारण हो सकेगा। यदि आप कोई कानूनी कार्यवाही आरंभ करना चाहते हैं तो आपको थोड़े समय के लिए इंतजार और करना चाहिए, वरना अभी आपका कहीं ज़्यादा ही नुकसान हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो प्रेमी जनों, आप दोनों के बीच दूरियां आने की संभावना रहेगी, इसलिए आपको अपने प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करते हुए उनकी देखभाल करने की विशेष आवश्यकता रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके पिता का सहयोग इस दौरान आपको अच्छे से प्राप्त होगा, उनका आशीर्वाद मिल पाएगा। कारोबारी लोगों को अपने व्यापार व्यवसाय में इस वक्त अच्छा मुनाफा मिलने के योग है। कारोबार का विस्तार करने के लिए यह समय श्रेष्ठ रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपका आरोग्य अच्छा रहेगा, लेकिन घर पर बना हुआ ताज़ा भोजन ही आप करें, वरना आगामी समय आपका खराब हो सकता है। बाहर के खान पान से विशेष करके आज आपको नियंत्रण रखना चाहिए तो आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। तो केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी के समक्ष शुद्ध घी का दीपक जलावें, यथाशक्ति माता लक्ष्मी जी का पूजन कर लेवें, श्रृंगार की वस्तुएं अर्पण करें और अनार का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें। कर्पूर से उनकी आरती उतारने के पश्चात यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप आंतरिक रूप से सहज रहेंगे, आपका रचनात्मक पक्ष उभर करके सामने आएगा, साथ ही आपकी प्रतिभा आपकी कमाई का जरिया बन सकेगी और आपकी संतान को उनकी मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त हो सकेगा और विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई लिखाई में अनुकूल परिणाम प्राप्त कर पाएंगे। वहीं आपके भाई बंधु आपकी आर्थिक मदद कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, लेकिन आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। अगर आप अति उत्साह में किसी को कुछ गलत बोल देते हैं तो आपका कोई करीबी मित्र या रिश्तेदार आपसे दूर जा सकता है या विवाद उत्पन्न हो सकता है। ऐसे में आज आपको विशेष करके सावधानी पूर्वक व्यवहार करने की आवश्यकता ज़्यादा ही रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आप अपने जीवन साथी के ऊपर अपने विचारों को थोपने से बचें, अन्यथा किसी प्रकार का मतभेद इससे उत्पन्न हो सकता है। और प्रेम में पड़े जातकों की यदि हम बात करें तो प्रेमी जातकों के लिए अनुकूल समय साबित होने वाला है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नौकरी पेशा से जुड़े लोगों के लिए यह समय श्रेष्ठ रहेगा। आप कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। आपको इस समय अपने सीनियर्स का समर्थन व सहयोग मिल जाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज बाहर के खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाए रखें तो इससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें और लक्ष्मी नारायण भगवान को दक्षिणावर्ती शंख में जल भर करके से स्नान करावें और उनका अच्छे से श्रृंगार करें। माता लक्ष्मी जी को श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें। पंचमेवा ऋतुफल में अनार का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बुध ग्रह के प्रभाव से इस दौरान आपसी समाज शैली आपकी बेहतर रहेगी, जिससे आप अपने आकर्षण से दूसरों को प्रभावित करने में सफल रहेंगे। इसमें आपके कई बिगड़ते काम भी बनने लगेंगे। आपको किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाना पड़ सकता है, जो आपके जीवन में आंतरिक संतुष्टि और शांति लेकर के आएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे विद्यार्थी वर्ग को इस समय अपनी पढ़ाई पर ही ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी और वैवाहिक जीवन में तनाव आपके रह सकता है, आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। रिश्तों में गलतफहमी को दूर करें और संवाद की स्थिति को कायम बनाए रखें।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आपके लिए सलाह इस प्रकार से रहेगी कि अपने जीवन साथी के सामने अपनी बातों को खुल करके रखें, अन्यथा इससे मतभेद होने की संभावना ज़्यादा बढ़ सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आपकी माता का आशीर्वाद इस दौरान आप पर बना रहेगा, जिसके चलते कार्य क्षेत्र में आपको अच्छी सफलता और अच्छे फल मिल पाएंगे। इस समय आप लाभ प्राप्त करने के लिए कोई योजना बना सकते हैं, उसमें भी अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको सेहत से जुड़ा कोई विकार उत्पन्न हो सकता है या कोई संक्रमण हो सकता है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहना आपके स्वास्थ्य के लिए आज बेहतर हितकर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी के समक्ष शुद्ध घी का दीपक जलावें और माता लक्ष्मी जी की यथाशक्ति पूजन कर लेवें, श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतार देवें, यथाशक्ति माता महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको शासकीय क्षेत्र या उच्च अधिकारियों से लाभ मिलने के योग हैं। आप इस समय अपना धन संचित कर पाने में भी सफल रहेंगे। इस समय आपको अपनी किसी चल अचल संपत्ति से कोई बड़ा फायदा भी मिल सकता है और विद्यार्थी वर्ग को अपने स्कूल या कॉलेज में अच्छा प्रदर्शन करने का अवसर मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके भाई बहनों के लिए एक कठिन समय आज का हो सकता है। उनको सेहत से जुड़ी कोई छोटी मोटी परेशानी हो सकती है या किसी भी कठिनाई का सामना उनको करना पड़ सकता है। ऐसी स्थिति में आपको उनकी समस्याओं को समझने और समाधान करने की आवश्यकता रहेगी और उन्हें हल करने की पूरी कोशिश आप करें तो आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो वैवाहिक जीवन का वातावरण आनंद और खुशियों से परिपूर्ण रहेगा। आपके प्रेम जीवन की यदि हम बात करें तो आपके लिए समय प्रतिकूल साबित होने वाला है, क्योंकि आशंका है कि आपका स्वभाव आपके और आपके प्रियतम के बीच दूरियों को लाने वाला हो सकता है, इसलिए अपने स्वभाव को थोड़ा सा नियंत्रण में रखें तो यह आपके लिए ठीक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यवसायियों को इस दौरान सोच समझ करके आगे बढ़ना चाहिए। कार्य क्षेत्र में अधिक व्यस्तता के कारण इस राशि के जो लोग नौकरी पेशा क्षेत्र से जुड़े हैं, इस दौरान अपने परिवार को समय थोड़ा सा कम दे पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो संभावना है कि आपको पूर्व की कोई बीमारी इस वक्त परेशान कर सकती है। ऐसे में आपको अपने खान पान पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। इससे आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। तो बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें, माता लक्ष्मी जी का यथाशक्ति पूजन कर लेवें, श्रृंगार की सामग्री उन पर अर्पण करें, एक कमल का पुष्प अर्पण करें और कोई लाल पुष्प मिल जावे तो उसे ही अर्पण कर देवें। पंचमेवा का भोग अर्पण करें, श्रीफल चढ़ा करके माता महालक्ष्मी जी की आरती उतारें, यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने मित्रों की संगति का आनंद ले पाएंगे, साथ ही साथ आपकी निजी जिंदगी सुगम रहेगी। आप अच्छे और स्वादिष्ट भोजन का आनंद ले पाएंगे। अपने घर या परिवार में होने वाले किसी मंगल कार्य में आज भाग ले सकेंगे। किराए में दी गई प्रॉपर्टी से आपको अच्छा लाभ होने के योग रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आर्थिक पक्ष वैसे आपका सामान्य रहेगा, लेकिन इस समय आपके खर्चों में वृद्धि होने से मानसिक तनाव आपको हो सकता है। इस दौरान आपको व्यर्थ के वाद विवाद से परेशानी भी हो सकती है, इसलिए भलाई इसी में है कि किसी भी विवाद में आप नहीं उलझें। आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकेगी, इसलिए सही रणनीति के साथ पैसा खर्च आपको करना चाहिए, जिससे अच्छी सेविंग आप कर पाएं। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जितना हो सके अपने क्रोध पर आपको काबू रखते हुए अपने जीवन को बेहतर बनाए रखना चाहिए। वहीं आपके शादीशुदा जीवन की भी हम बात करें तो वैवाहिक जातकों को भी इस समय कुछ छोटी मोटी परेशानी होने के आसार अधिक रहेंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस दौरान व्यावसायिक साझेदार से बहस होने की संभावना अधिक रहेगी। अतः आपको इस ग्रह गोचर के दौरान सोच समझ करके निर्णय लेने की सलाह दी जाती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। किसी भी प्रकार का संक्रमण होने की संभावना अधिक रहेगी और बेवजह का मानसिक तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है। तो आज विशेष करके योग ध्यान का आप सहारा लें तो यह आपके शारीरिक स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता लक्ष्मी जी की तस्वीर अथवा फोटो के सामने शुद्ध घी का दीपक जलावें, गंध पुष्प अक्षत से उनका पूजन कर लेवें, एक लाल पुष्प अवश्य चढ़ावें और माता लक्ष्मी जी को मिठाई का भोग अर्पण करें।
श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। तो कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आप खुश मिजाज रहेंगे क्योंकि चंद्रमा इस वक्त आपके बारहवें भाव में स्थित रहेगा, जिस पर बुध ग्रह और मंगल ग्रह की पूर्ण दृष्टि रहेगी। इस समय अवधि में आपका खर्च अधिक हो सकता है और आप विलासिता, आराम और धार्मिक गतिविधियों पर ज़्यादा ही कुछ खर्च कर सकते हैं। आपकी मनोदशा में वैसे सकारात्मक बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि कोर्ट आदि में कोई मामला आपका चल रहा है तो इस समय फैसला आपके प्रतिकूल आ सकता है। आज आपको अपनी संतान पक्ष की ओर से कोई लाभ वैसे मिल सकता है और विद्यार्थी वर्ग को पढ़ाई में रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए दुगुनी मेहनत से आगे बढ़ना आपके लिए आज काफी सही रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो यह समय आपके लिए अच्छा रहेगा। कुछ भी बोलने से पहले आपको सोच विचार करके ही बोलना चाहिए। अगर मुमकिन हो, मुमकिन हो तो जीवन साथी से कम ही बात करें या काम की ही बात करें, अन्यथा आपके कुछ कड़वे शब्द आपके साथी को आहत भी कर सकते हैं। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो बिजनेस पार्टनरशिप में काम कर रहे जातकों को साझेदार पर आंख बंद करके विश्वास करने से बचना चाहिए, अन्यथा आपको कोई बड़ा नुकसान होने की संभावना भी रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज खान पान पर थोड़ा सा आप नियंत्रण बनाए रखेंगे और उत्तम भोजन आदि लेवेंगे तो आज आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावे, यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान की पूजन कर लेवें और मिठाई ऋतुफल का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको भाग्य का साथ भरपूर मिल पाएगा, जिसके चलते समय आपके लिए कई क्षेत्रों में अच्छे अवसर मिल पाएंगे। आप नई प्रॉपर्टी खरीदने या रियल एस्टेट में निवेश करने का फैसला आदि ले सकते हैं, जिससे आपको अच्छा फल प्राप्त होने के योग हैं। और विद्यार्थी वर्ग अपनी कड़ी मेहनत के बलबूते पर पढ़ाई में बेहतर परिणाम प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय आपके स्वभाव और वाणी में बुरा प्रभाव डाल सकता है। ऐसे में आपको पारिवारिक जीवन में कुछ परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। इस समय आप घर से जुड़ा कोई ऐसा फैसला लेंगे जिससे घर के लोगों का विरोध आपको झेलना पड़ सकता है। आपको धन से जुड़ी कुछ समस्याएं होने की आशंका अधिक रहेगी।
इसलिए धैर्यपूर्वक काम करने की आज आपको आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम में पड़े जातकों के लिए यह समय सपने के सच होने जैसा दिखाई देने वाला रहेगा, क्योंकि इस दौरान आप और आपका प्रियतम आज प्रेमपूर्ण व्यवहार करेंगे। आज दाम्पत्य जीवन की यदि हम बात करें तो दाम्पत्य जीवन आज आपका सुखद ही रहने वाला है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, अगर कारोबार आप करते हैं तो इस समय कारोबार में विस्तार करने के विचार को आपको छोड़ देना चाहिए। यदि जरूरी है तो किसी अनुभवी इंसान की सलाह मशवरा लेकर के किसी काम की शुरुआत करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो व्यर्थ की भागदौड़ से खर्च का बोझ बढ़ने से मानसिक अशांति तथा तनावपूर्ण स्थितियों का सामना आपको करना पड़ सकता है, इसलिए व्यर्थ की यात्रा आप नहीं करें और तनाव मुक्त रह करके कार्य करने की आदत डालें, जिससे मानसिक व शारीरिक रूप से आप स्वस्थ बने रहेंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। तो बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलावें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन कर लेवें। माता लक्ष्मी जी को श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें। पान, ऋतुफल और मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।